हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा कि मैंने अपनी एक्टिवा में एक्स्ट्रा मैट को क्यों इंस्टॉल करवाया है, जबकि कंपनी से अपने को मैट इंस्टॉल किया हुआ आता है। लेकिन उससे पहले मैं आपके साथ एक छोटी सी चीज़ डिस्कस करना चाहता हूँ कि जिनको भी एक्टिवा से रिलेटेड कोई भी चीज़ देखनी है तो उनके लिए ऑलरेडी मैंने प्लेलिस्ट क्रिएट की हुई है जिसका नाम है all topics discussed about Activa. आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। दरअसल मैंने इसके ऊपर एक वीडियो भी बनाई है, लेकिन जो लोग नहीं देख पाए हैं दरअसल ये उनके लिए रिमाइंडअप है कि आप लोग अगर एक्टिवा से रिलेटेड कोई भी वीडियो देखना चाहते हैं तो जस्ट आप मेरी प्लेलिस्ट में जाके all topics discussed about Activa के वाले सेक्शन पे जाके आप मेरी वीडियोस को देख सकते हैं। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे फर्स्ट यहाँ पे मैंने डबल मैट का इंस्टॉल करवाया। देखिए, एक ये फर्स्ट वाला मैट, एक सेकेंड, एक ये फर्स्ट वाला मैट है जो कि मैंने इंस्टॉल करवाया है, और ये है जो कंपनी से आता है अपने को वाला मैट, ठीक है ना। तो कंपनी वाला मैट ऑलरेडी जब आता है तो मैंने ये वाले मैट को इंस्टॉल इसलिए करवाया है, फर्स्ट पॉइंट कि हम इंडियंस जो हैं सिलेंडर इसी के ऊपर लाते हैं, ठीक है ना। और अगर डबल सिलेंडर होता है तो आप लोग पीछे रख लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, बट अपन लोग सिलेंडर इसी के ऊपर लाते हैं तो एक extra protection of layer, extra layer of protection देने के लिए इसलिए मैंने इसमें एक एक्स्ट्रा मैट को इंस्टॉल करवाया फर्स्ट ऑफ ऑल। सेकंड, आप देखिए कि इसकी जो फ्रेमिंग है, मतलब ये जो कंपनी फिटेड मैट की जो फ्रेमिंग है वो सिंपली सिर्फ यहाँ यहाँ तक दी हुई है, मतलब जहाँ तक इसके फ्रेम्स गए हैं, जहाँ तक इसकी डिज़ाइन गई है वहाँ तक ही इसका सिर्फ फ्रेम है। और जो एक्स्ट्रा मैट मैंने इंस्टॉल करवाया है उसकी फ्रेम पूरी यहाँ तक जाती है, मतलब कि यहाँ तक कवर होती है। तो जब आप गाड़ी को ड्राइव करते हैं तो आपके जो शूज़ हैं या फिर स्लीपर्स या फिर सैंडल्स है तो यहाँ पे आपके आके जब टच होते हैं तो यहाँ तक ये रहता है कि आपको यहाँ यहाँ तक प्रोटेक्शन मिल जाती है, जो कि नीचे आपका गंदा नहीं होता है और स्क्रैचेस वगैरह भी नहीं पड़ते हैं। थर्ड पॉइंट ये रहता है, थर्ड पॉइंट ये है कि जब आप एक्स्ट्रा मैट को इंस्टॉल करवाते हैं तो आपकी प्रोटेक्शन यहाँ तक बन जाती है, तो अंदर तक धूल मिट्टी जाने का कोई सवाल पैदा नहीं होता। यानी कि मान लीजिए कंपनी फिटेड मैट जो है यहाँ तक अपन लोग इसको, जैसे कि ये वाला जो पॉइंट है इसको मैं एकदम फिट अप फिट कर दिया, जैसे कि ये फिट हो गया, ये फिट हो गया, तो फिट कर लेते तो लेकिन फिर भी जो ये गैपिंग वगैरह यहाँ से बनी रहती है इसमें, जो कि आई थिंक सो धूल मिट्टी वगैरह जाने के लिए और इसके अंदर से धूल मिट्टी वगैरह निकालना तो I think so impossible type से रहता है। इस वजह से मैंने इसके ऊपर एक extra mat, extra protection install करवाया ताकि जितना हो सके उतनी तो प्रोटेक्शन अपने को मिल ही जाए। नेक्स्ट पॉइंट ये बताना चाहूँगा मैं कि जब हम लोग गाड़ी को वॉश करते हैं तो मान लीजिए ये वाला मैट इंस्टॉल्ड नहीं है, लेकिन सिर्फ ये वाला मैट इंस्टॉल्ड है। जब गाड़ी को वॉश करते हैं तो पानी जो है अंदर तक चले जाता है, लेकिन भले ही इसके, लेकिन इसके जो नीचे वाला है अपना ये वाला जो यहाँ पास जो प्रोटेक्शन दी रहती है, इसकी जो बैटरी की प्रोटेक्शन, मतलब सॉरी मड गार्ड नीचे लगा हुआ रहता है, इससे पानी ड्रेन आउट हो जाता है। बट फिर भी मैंने एक एक्स्ट्रा मैट इंस्टॉल करवाया है ताकि इसके अंदर जो है ज़्यादा गंदगी ना जाए, वरना अंदर टाइप कीचड़, मतलब ज़्यादा बड़े बड़े इसमें छेद प्रोवाइड नहीं किए गए हैं, मतलब इसके अंदर ज़्यादा बड़े बड़े छेद, मतलब इस वाले जो इसके अंदर जो मडगार्ड दिया गया है, ये नीचे वाला जो मडगार्ड दिया गया है, इसके अंदर ज़्यादा बड़े छेद प्रोवाइड नहीं कर किए गए हैं, जिससे कि प्रॉपर पानी का आउटलेट हो सके। इस वजह से मैंने एक एक्स्ट्रा मैट इंस्टॉल करवाया है ताकि गंदा भी ना हो और ज़्यादा झंझट भी ना रहे।
अच्छा, ये मैट की जो कॉस्ट है वो मुझे वन फिफ्टी रुपीज़ पड़ी है। एक्टिवा का ओरिजिनल मैट है ये, इसमें एक्टिवा लिखा हुआ है, A C T I V Activa लिखा हुआ है, एक्टिवा का ओरिजिनल मैट है ये, इसलिए मैंने इसको इंस्टॉल करवाया था। और मैंने वन फिफ्टी रुपीज़ देना वर्थ समझा था कि अगर इतनी चीज़ आपको फ़ायदे में मिल रही है तो मैं इसका, इसको देना वर्थ समझूंगा। अच्छा, बहुत लोग को प्रॉब्लम ये आ रही है कि जिनको जो एक्सेसरीज़ रहती है वो एक्सेसरीज़ पूरी यहाँ से आकर यहाँ तक नहीं, वो यहाँ यहाँ तक लगी रहती है उनकी। बहुत लोग की यहाँ यहाँ तक फिटअप रहती है, मतलब ये एक्सेसरीज़ पूरी इतनी लंबी आके यहाँ यहाँ तक लगी रहती है। तो जस्ट मैं उनसे ये कहना चाहूँगा कि उनकी जो एक्सेसरीज़ है वो ओरिजिनल होंडा की नहीं, क्योंकि ओरिजिनल होंडा की एक्सेसरीज़ जो है यहाँ ही पे आके फिटअप होती है। ओरिजिनल होंडा की जो एक्सेसरीज़ रहती है वो सीधे आके यहाँ पे टाइटन अप हो जाती है। तो आपको चेक ये करना है कि आपका एक्सेसरीज़ यहाँ तक ना आए, यहाँ तक ही आपकी एक्सेसरीज़ है। और नेक्स्ट पॉइंट ये है कि देखिए कि आपका जो मैट है वो, मेरा जो मैट है वो पूरा यहाँ तक इंस्टॉल होता है, दरअसल वो पूरा यहाँ तक इंस्टॉल होता है और ये और भी अंदर इसके चला जाता। बट मैंने बोला कि आप यहाँ थोड़ा यहाँ तक इंस्टॉल किया ताकि अगर आप फुटवेयर पहने रहते हैं ना हम लोग तो वो गंदे रहते, तो अपने को प्रोटेक्शन देने के लिए, अपने डैशबोर्ड को प्रोटेक्शन देने के लिए मैंने इसको यहाँ तक इंस्टॉल करवाया है ताकि जो अपना जो प्रोटेक्शन है वो थोड़ी सी टू टाइम्स हो सके, तो अपनी प्रोटेक्शन बेटर हो सके, इसलिए मैंने इसको यहाँ तक इंस्टॉल करवाया है। तो इसलिए मैंने अपने और लास्ट पॉइंट ये है कि जब इसको मैंने बिना इस मैट इंस्टॉल करवाए मैंने इसके साथ गाड़ी को ड्राइव किया था तो मुझे प्रॉपर कुछ नहीं, मतलब ठीक है पता नहीं चलता है उतना, बट जब मैंने डिफरेंस कब नोटिस किया, जब मैंने ये वाले मैट को इंस्टॉल करवाया तो जब हम लोग पैर को रखते हैं तो ड्राइव फील जो कंफर्ट मिलता है इसके साथ, जब इसके साथ चलाओगे तो अच्छा ही लगेगा, लेकिन जब इसके साथ आप लोग चलाएंगे इसके, इसको इंस्टॉल करवाने के बाद तो एक अलग कंफर्ट और एक अलग कुशनिंग अपन को प्रोवाइड होती है। और एक लास्ट पॉइंट ये कि जब आप इसके ऊपर कोई हैवी चीज़ रखते हैं तो आपको एक प्रॉपर ग्रिप मिल जाती है, ग्रिप तो इसमें ही मिल जाए, कोई दिक्कत नहीं है। दरअसल मेन पॉइंट ये है कि, आ, कि आप जब इसके ऊपर कोई सामान वगैरह रखते हैं ना तो वो सामान से ज़्यादा लोड नहीं पड़ता आपके ये वाले मेन यूनिट में, आपके ज़्यादा लोड नहीं पड़ता है इस बैटरी वाले बॉक्स में, जिसको, जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा हेल्प हो जाती है कि अपनी जो है मेन जो नीचे की यूनिट है वो ख़राब नहीं होती है। इस वजह से मैंने इसमें एक्स्ट्रा मैट इंस्टॉल करवाया है। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। Thank you so much for watching, love you all guys.